पहानी शुरू होती है और हम एक मेरिट कपल को देखते हैं जो दोनों ही यंग होते हैं लड़की का नाम जैप और लड़की का नाम समेंथा होता है वो दोनों एक दूसरी को बच्पन से जानते हैं समेंथा का इस दुनिया में कोई नहीं था वो बिलकुल अकेली था यानि उ लोग काफी बड़े जिसकी वज़े से वो समेंथा को पुशी-खुशी एक्सेप्ट कर इसकी बाद उन दोनों की बड़े धूमधाम से शादी हो जाते हैं वो दोनों अपनी मेरिट लाइफ में बहुत खुश होता खास तोर पर जैक इस खुशी के आलम में जैक एक कैमरा और समेंथा को कहता है कि हम लोग बहुत खुशाल जिनकी गुजारे और मैं चाहता हूँ कि मैं अपने हर फुशवार मुमेट को इस कैमरे में कैप्चर करें इसका फाइदा ये होगा तकि बाद में वक्त गुशनने के साथ हम वो सब देख सके इसके बाद वो लोग हनीमु हैं डिड़ के पास चाहत हैं डिड़ हाथ पढ़ने वर पास वो सैम के हाथ को पढ़ती है और अजीबों करीब बाते करना शुरू कर दीती जिससे वो दोनों काफी हैरान हो जाते क्योंकि वो सैम को कहती है कि वो काफी अर्से से उन लोगों के लिए इंतजार कर रही ती जगा छोड़ने का फैसला करते लेकिन यहां पर उनके साथ बहुत बुरा हो जाता है वो रास्ते में होते हैं और अपना रास्ता भूल जाते और अपने होटल का रास्ता उनको याद नहीं रहता वो लोग उस रास्ते पर चल रहे होते हैं कि अचानक एक टैक्सी वाला आकर और कहता है कि मैं आप लोगों की मदद कर सकता वो आदमी काफी फ्रैंकली नीचर होता है वो लोग उस आदमी का बेहिवियर देकर काफी इंप्रेस हो जाता है गाड़ी में ड्राइवर उन दोनों को कहता है कि मुझे लगता है कि आप लोग हनीमोन पर आएं तो मैं चाहता कि मैं आपको यहां पर एक खुबसूरत जगह दिखाओं और वहां जाकर आप येकिनन इंजुआई करें वो उनको बताता है कि आपको वहां पर ज्यादा दिर स्टे नहीं करना पर सिर्फ 20 मिनट जिसके बतले में वो उनसे कोई चार्जिस भी नहीं लेगा उसकी बाते सुनक सेम इंकार कर दें कि सैम ठक चुकी होती है और अराम करना चाहते लेकिन जैक उसको बताता है कि तुम बाद में अराम करें हम ज्यादा आरसा वहां स्टे नहीं करेंगे जैसा कि उस ड्राइवर ने कहा सिर्फ 20 मिनट इसके बाद हम देखते हैं वो गाड़ी वाला उनको एक जाते हैं और सारे रात वह खुब डिरिंकर वो शराब की नशे में हो जाते और इसकी बाद उनको खोश नहीं इसकी बाद देखा जाता है कि कुछ लोग उनको वहां से उठाकर ले जा रहे होते हैं काफी अजीबोगरीब काम करतें जैसे कि वह सैम को एक जगा पर रखते ह उसके इुद्गीर एक दाइरा लगा दे और अजीबों गरीब रिचुल कर दे और अपने तरफ से कुछ अजीबों गरीब रसमें अदा कर दे और ये चीज़ देखने में काफी भयानक नजर आती थी येकिनन आप सोच रहे होंगे कि इन सब का क्या मतलब हो सकते ये सब वो क कैसे आए शायद वो टैक्सी वाला हमें यहां पर लेकर उसके बाद उनका हनीमोन पूरा हो जाता और वो वापिस अपने घर आ जाते ही कुछ दिन बाद सैम को एक खुशखबरी मिलती हुशखबरी ये कि वो मा बनने वाली थी वो काफी हैरान थी इसलिए हैरान थी क्योंक से बच्चे की मा पर फिर हम देखते हैं कि इस खुशखबरी से सब लोग बहुत खुश हो सेग्मेंट होने के बाद सैम हैसूस करती है कि कुछ निशान है जो उसकी पीट पर लेकिन वो इसको बड़ी बात नहीं समझत वो सोच रही होते हैं कि शायद इस हालत में ऐसा हो सक इसलिए वो इसको इगनौर करते हैं और दूसरी चीज़ जो सैम के साथ हो रहे हैं उसकी नाक में से कभी कभी लेडिंग शुरू हो जाते हैं जैसे के एक रात सैम सो रही होती है और जैक उसको सर्प्राइज देना चाहता है वो उसे कैमरे से वीडियो में उसको कैप्चर क cenल रहा होता है कि सैम फोरन जागूट और फोरन हरबढ़ा कर उठ जाते हैं और जैक का हाथ का जई सास्का मृती से पकड़ा सीम के हाला है कर कसो का डर जान हो इक सोच रहा होता है वो सौच रहा होता है कि यह सब हो नेंद książा ने कंकर रहा है यह सब काफी उठाए कीषिश वो उसके पास जाती है और गोड़ से उसको देखती रहती उसको देखती देखती थोड़ी की देर बाद वो उसको वही पर उठा लेती है और सब के सामने उस गोश्ट को खाना शुरू कर देती वो इतने बुरे तरीके से वो गोश्ट खा रही थी देखने में ऐसा लगता थ लग कुछ और ही हो सकता। पुछ दिन बाद हम देखते हैं एक अजीव घृब वाक्या जब जैक उसके साथ होता है वो लोग गाड़ी में जा रहे होते हैं और पारकिंग एरिया में सैम को गुसा आ जाता है और वहां पर खड़ी सब गाड़ीों के शीशे तोड़ देती है शायद सैम ये सोच रही थी कि वो गाड़ी उसके लिए ठीक नहीं है उसको नुकसान पहुंचा सकती है जैक सैम की ये हालत देकर काफी अपसेट हो जाता है और वो उसको डॉक्टर के पास लेकर जाता है उसके ख्याल में ये इसलिए हो रहा होता है कि वो प्रेगनट है और टेस्ट करने के बाद वो जैक को बताता है कि इसा नॉर्मल थींग ऐसा होता रहता है उसको इसकी फिकर करने की जरूरत नहीं वक्त गुजरता गया और सैम की हालत और खराब होती है ऐसे लगता था जैसे उसके पास एल्विस पावर्स थी क्योंकि उसकी तरहां और प्रेगनन औरते जब उसके पास होती थी तो उनके पूरी बाड़ी में पेंड होना शुरू हो जाती है सैम और जैक चर्श में जाते हैं और सैम वहां के फादर से मिलती है वो उसको जैसे ही हाथ लगाता है उस फादर की तब्यत खराब होना शुरू हो जाती है और थोड़े ही देर बाद उस फादर की नाक और मूँ से खून आना शुरू हो जाता है और उसकी सेर में भी मसलसल डर्द रहता है इसके बाद उस पास्टर को फोरण हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है सब लोग हरानों परेशान होते हैं कि समझ में नहीं आ रहा होता कि आखिर ये क्या हो गया जैक भी काफी हरानों परेशान होता है इसके बाद जैक एक बात सोचता है उसके जहन में फूरण एक बात आ रही होती है कि जब उस फादर की मुझ से खून आता है पूरे तरीके से घूर रही होती है जो काफी अजीब था इसके बाद जै सैम को मश्कूक निगाहों से देखता है वो फोरण अपने कमरे में जाता है लैपटप खॉल के अपने वो फोटिज देखता है जो उसने कैपचर किये होते है वो फोरण देख रहा होता है कि उसके सामने एक ऐसी बाद आ जाती है तो वो बहुत हैरान हो जाता है वो क्या थी? वो ये थी कि जो टैक्सी वाला उनको हनीमून पर मिला था वो उस चर्च में भी मजूद था जिससे वो काफी शौक दो जाता है ये देखकर जैक सोच में पढ़ जाता है कि कहीं वो इनका पीछा करता तो यहां नहीं आ गया इसके बाद वो अपने हनीमून वाला फोटिज खोलता है और बारी बारी खोलके देखता है वो सारी फोटिज में फोटिज ठूनता है और आखिरकार उसको एक वीडियो मिल ही जाती है वो वीडियो जब वो लोग बिहोश थे उसमें साफ नजर आ रहा होता है कि जब वो लोग बिहोश थे चंद लोग उनको उठाकर ले जा रहे थे और वो सब उसमें कैपचर हुआ होता है जो उनके साथ हुआ था यानि वो सब रिच्वल, वो रस्म रवाज जो उन लोगों ने किये थे और अब जैक का शक और पुखता हो जाता है और अब ये उसको यकीन लगने लगता है वो सोचता है जो उनके साथ हो रहा है वो ठीक नहीं है वो सोचता है कि ये सब हलाद कोई नॉर्मल चीज़े नहीं है, इसके पीछे कोई बड़ी बात है इसके बात वो सोच में बढ़ जाता है कि उसे क्या करना चाहिए फिर वो अपने एक दोस को बुलाता है अपने घर पर ताकि वो सब कुछ देख सके जो उसके साथ हो रहा होता है लेकिन जैक को इस बात का इल्म नहीं होता कि हालाद उसके कंट्रोल से बाहर है क्योंकि उसके साथ जो bad luck होती है वो ये थी कि वो घर से बाहर जाता है और जब वो वापिस आता है तो एक चीज़ देकर वो बहुत हैरान हो जाता है वो क्या थी वो ये थी कि उसके laptop में से सारा data कोई चुरा लेता है वो ये देखकर काफी हैरान और परिशान हो जाता है फिर उसको ये शक होने लगता है कि कई दिन से हमारे पीछे कोई है मतलब कोई उनको मसलसल फॉलो कर रहा है वो परिशानी की आलम में इदर उदर फिर रहा होता है तो उसकी नजर विंडो पर पड़ती है वो देखता है कि किसी नजर विंडो पर अजीब औ गरीम किसम की मिट्टे गिराई हुई है ये किस चीज़ की तरफ इशारा था वो काफी सोचता है इन हलास से वो काफी डर जाता है और वो फोरण पुलिस को इनफार्म करता है पुलिस को ये सब कहानिया लगती है वो उनकी बातों पर यकीन नहीं करता इसकी बात वो उस फादर के पास जाता है जिसकी हालत खराब हुई थी उस फादर की हालत काफी तफ्तिशनाग थी काफी सीरियस कंडिशन में था और वो जैक को कुछ बताता है वो कहता है कि वो वक्त दूर नहीं जब बहुत से एंटी क्राइस्ट पैदा होंगे यानि दज्जार वो बस इतना ही कहता है और खामोश हो जाता है वो कोई भी बात को एक्स्प्लेन करके नहीं बताता जैक बहुत परेशान था उसको अपने सवालों के जवाब चाहिए थे क्योंकि इस सारे हलात से वो नावाकिफ था और सैम में भी काफी अजीवो गरीब तब्दिलियां आ रही थी जैसे जब वो अकेली घर पर मुझूद होती वो वो ही रिच्यूल्स करती जैसा उसके साथ हुआ था और ये सब कुछ इस बात की तरफ इशारा कर रहे थे कि अब वो अपने होश खो बैठी है उनके घर बर्डे पार्टी होती है और बहुत सारे गिफ्ट मिलते हैं उन गिफ्ट में किसी ने एक बहुत खुबसूरत नाइफ सैम को गिफ्ट में दिया होता है वो नाइफ को लेती है और दूद राज जंगलों में निकल जाती है और वहाँ पर मुझूद जानरों का शिकार करती है जो काफी खतरनाग बात थी वो उनका गोश्ट काटती है और उसको खा जाती है एक बात तो तै थी जिसको जैक भी सोचता था वो गाड़ी अक्सर उनके घर के सामने खड़ी रहती थी इसके बाद जैक अपनी बेहन को बलाता है और कहता है कि मैं जरा उस गाड़ी का पीछा करा हूँ कि उसमें कौन है तुम तब तर सैम का ख्याल रखना उसके बाद वो उस गाड़ी का पीछा करते हुए निकल जाता है और कुछ दूर निकलने के बाद उसको एक ओल्ड हाउस जो तकरीबन काफी अरसे से बन था नजर आता है वो उसके अंदर चला जाता है उस घर में दाखिल होते उसे नजर आता है कि किसी ने वहाँ पर वो ही कैमरे लगाए हुए है जो उनके घर में है यानि किसी को पता है कि अंदर उन लोगों ने कैमरे लगवाई हुए है अब उसको कंफर्म हो गया कि वाके ही वो लोग उन पर नजर रखे हुए है वो बहुत डर जाता है और भाग जाता है और भागने के बाद वो सिधा अपने घर आ जाता है घर आने के बाद वो सोचता है कि अब मुझे पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए अभी वो ये सोच रहा होता है सैम की जोड़ जोड़ से चिलाने की आवाजें उसको आना शुरू हो जाती है वो फोरन उसके तरफ भागता है और एक बहुत अजीब वाक्या हो रहा होता है वो ये कि जब वो चिलाती है एद्गिर्द की घर की सारी चीजें हिलना शुरू कर देती है और ऐसे फिल हो रहा था जैसे वहाँ पर अर्थक्वैक आ रहा है जलजले के शदीद जटकी वो सारा घर वाइबरेट कर रहा होता है उसके बाद वो इद्गिर्द देखता है और अपने बेहन को डूंटा है उसके बाद दूर पड़ी उसकी बेहन की लाश उसको मिलती है जो के मर चुकी होती है क्योंकि वो सैम के पास उस हालत में चली गई थी जब वो अपनी रिच्वल में मसरूफ थी और सैम ने अपने उसे जदोई पावर से मार डाला देखने में और सुने में ये काफी भयानक और खुफनाक नजर आता है क्योंकि कोई नॉर्मल बात नहीं है कि एक शक्स के चिलाने से सारा घर हिल रहा था इसकदर के जैसे जलजले के जटके जैक हिमत करते हुए उसके पास अपने कमरे में जाता है और वो देखता है कि वहाँ पर एक सरकल बना हुआ है जिसके अंदर सैम खड़ी हुई है और ऐसे लग रहा था कि उस बच्चे का इस दुनिया में आने का टाइम हो गया है जैक देखता है कि वो काफी बुरी कंडिशन में है वो उसकी मदद करने के लिए आगे बढ़ता है वो जैसे ही सैम के सामने जाता है वो अपनी जदूई पावर से उसको हवा में उचाल देती है वो एक नाइफ से अपनी बैल्ट को काट देती है जैसे ही उसका बैल्ट कर जाता है वो फोरण नीचे गिर जाती है और भी होश हो जाती है और थोड़ी ही देर बाद जब उसको होश आता है तो वो अपनी असली हालत में आ जाती है इस सब हालत को देखते हुए जैक काफी डर जाता है उसको समझ नहीं आ रहा होता कि मैं क्या करूँ वो फोरन सैम के पास भागता हुआ आता है लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है क्योंकि सैम मर जाती है उसके बाद दर्वाज़ा खुलता है और सैम देखता है कि कुछ लोग आए हैं वो ही मिस्टीरियस लोग वो लोग उसके बच्चे यानि सैम के पेट में से उस बच्चे को निकालते हैं और अपने साथ ले जाते हैं इन सब को जैड देख रहा होता है और कुछ करने की हालत में नहीं होता वो बहुत परिशान होता है इसके बाद पुलिस वाले वहां पर आ जाते हैं और उसको अरेस्ट कर देते हैं और वो लोग समझ रही होते हैं कि ये सब कुछ जैड ने किया है और सारा इलजाम उस पर आ जाता है क्योंके वो मिस्टेरियस लोग एक भी सबूत जो उनकी खिलाफ जाए या कोई सुराग मिले छोड़कर नहीं गए थे उसके बाद कुछ दिर बाद हम देखते हैं कि वो ही गाड़ी वाला जो जैड और सैम को लेकर जा रहा था वो फिर एक कपल को इंजिस्ट करता है कि वो उनको घुमाने लेकर जाएगा कहानी काफी कॉम्प्लिकेटिड हो गई होगी कि इसको समझना मुश्किल है इस दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं एक रो ऐसा है जो कि शेतान की पूझा करता है और जाहिर सी बात है कि वो लोग अच्छे तो नहीं होंगे उनके पास काफी एवल्स पावर होंगी शेतानी कुवते होंगी और वो लोग उस दुनिया में कुछ बच्चों को लेने आते हैं उन बच्चों को कि जिनकी माएं ऐसी होते हैं कि जिनोंने मरी हुई माँ के बगएर जिन्दगी गुजारी हो यानि डिलीवरी के दुरान मरने वाली माओं को वो लोग प्रैफर करते हैं और उनसे पैदा होने वाली बच्ची को वो अपने साथ ले जाते हैं उनका एक कल्ट होता है जो बहुत बड़ा ग्रो होता है और वो लोग उस बच्ची की परवरिश ऐसे ही करते हैं जैसे एक घराने में उसकी परवरिश होती है, छोटी से बड़ी होने तब जब तक कि वो जवान ना हो जाए और उसकी शादी ना हो जाए, वो लोग काफी ताकतवर होते हैं, और उनके लिए ऐसी ओरतों को पासना कोई मुश्किल बात नहीं, क्योंकि वो तादाद में भी का जनम ना दे दे, और वो लग उसे अपने साथ ना ले जाए, क्योंकि वो बच्चा उस नॉर्मल इंसान का नहीं होता, बलकि वो एवल्स पावर वाली ओरत का होता है, जो रिच्वल कर रही होते हैं, जैसे उस फादर ने भी ये बात की थी, कि वो वक्त दूर नहीं, जब से दिच्जाल पैदा होने वाले, और ये भी उसी की किसम है, जिसके पास शेतानी पावर है, और इनको एंटी क्राइट्स भी कहते हैं, ऐसी ओरतों की कोई जगा नहीं होती, मतलब उन्हें तब तक ही जिन्दा रहना होता है, जब तक कि वो उस बच्चे को जनम नहीं देत मतलब उस बच्चे की पैदाश तक ही उनको जिन्दा रहना होता है, क्यूंकि वो एवल्स पावर वाले लोग उनकी तब तक जान नहीं चोड़ते जब तक कि वो उसका बच्चा निकालना ले, और यहां पर हम ये अंदाजा लगा से हैं, कि वो लड़की सैम, जैसे उसकी म होई, उसकी माँ भी इसी मौत में गई होगी, उमेद है आपको इस कहाने की समझ आ गई होगी, और आप इस मुवी को लाइक करें,